रहस्यमयी भूतनी की कहानी। एक समय की बात है, राजस्थान के एक छोटे से गाँव में लोगों की एक खुशनुमा ज़िंदगी चल रही थी। यह गाँव चारों तरफ़ से पहाड़ों और झीलों से घिरा हुआ था और यहाँ की प्रकृति बहुत सुंदर थी। यहाँ की सुंदरता लोगों के मन को मोह लेती थी। इस गाँव के बारे में एक रहस्यमयी बात चर्चा में थी। लोग कहते थे कि यहाँ एक भूतनी का साया मंडराता है। गर्मी की उन रातों में जब चांदनी अपनी पूरी रोशनी फैला रही होती थी, लोगों को अक्सर एक किराती हुई आवाज़ सुनाई देती थी। इस आवाज़ को लोग भूतनी की आवाज़ कहते थे। पहले तो लोगों लोगों ने इस इस एक, इसे एक अफवाह मान लिया था। लेकिन जब गाँव में पुजारी पंडित शिव प्रसाद ने खुद इस भूतनी को देखा, उसकी आवाज़ सुनी, तब यह चर्चा और भी गंभीर हो गई। पंडित शिव प्रसाद ने बताया कि एक रात जब वह मंदिर की ओर आरती कर रहे थे तो उन्होंने एक साया देखा। वह साया बिल्कुल किसी स्त्री का था। अपने लंबे बालों को खोले हुए सफ़ेद साड़ी से लिपटी हुई कोई स्त्री का साया। उसके चेहरे पर एक अजीब सी हँसी थी और उसकी आँखों में गहरी उदासी झलक रही थी। पंडित जी ने जब उससे देखा तो कहा कि तुम कौन हो? भूतनी ने कोई जवाब नहीं दिया और गायब हो गई। गाँव के लोगों ने पंडित जी की बातों पर संदेह किया, लेकिन कई और लोगों ने भी ऐसा ही कुछ अनुभव किया। उस भूतनी की अधिकतर रात को रात को ही प्रकट होती थी और पर्वत के पास वाली पुरानी हवेली की तरफ़ जाते हुए उसे बहुत से लोगों ने देखा। गाँव के बड़े बुज़ुर्गों ने बताया कि यह भूतनी दरअसल एक नवयुवती है, जिसका नाम सुहासिनी था। वह भूतनी गाँव के बुज़ुर्गों ने बताया कि उसका गाँव के बुज़ुर्गों की ज़बान पर हमेशा यही कहानी रहती थी। सुहासिनी एक गरीब घर की बेटी थी और बहुत सुंदर और बुद्धिमान थी। उसी सुंदर उसकी सुंदरता पर, उसकी सुंदरता की पूरा गाँव चर्चा करता था।
लेकिन उसकी किस्मत में कुछ अलग ही मोड़ आया और वह अपनी जान गंवा बैठी। सुहासिनी की शादी के सबसे अमीर जमींदार के बेटे से हो गई गाँव के। लेकिन उसकी सुंदरता और सरलता के कारण गाँव के कुछ नासमझ युवकों ने उसे तंग करना शुरू कर दिया। एक दिन उन्होंने युवती को परेशान, उस युवकों ने उसे परेशान करने की कोशिश की और वह वहाँ से भागकर पुरानी हवेली में छिप गई। लेकिन वह हवेली पहले ही खंडर में बदल चुकी थी और वहाँ से निकलते वक्त उसके साथ एक हादसा हो गया कि उसकी एक दीवार उसके सिर पर आ पड़ी और वह उसके नीचे दबकर मर गई और उसे अपनी जान गंवानी पड़ी। लोग कहते हैं कि सुहासिनी की आत्मा को शांति नहीं मिली और इसीलिए वह भूत बनकर रात को उस हवेली की ओर जाती है। गाँव के हर बच्चे की ज़ुबान पर यही था। गाँव वालों ने कई बार उस हवेली में जाने की कोशिश की, लेकिन हर बार वे असफल रहे। इस बीच गाँव के कुछ युवकों ने एक नई योजना बनाई। उन्होंने फैसला किया कि वह इस राज्य, इस रहस्य को सुलझा कर रहेंगे और भूतनी की आत्मा को शांति भी दिलवाएँगे। रात के अंधेरे में वे युवक साहस बटोर कर हवेली की ओर चल पड़े। हवेली पहुँचने पर उन्होंने एक अजीब सी ऊर्जा महसूस की। वे धीरे धीरे हवेली के अंदर गए और वहाँ उन्होंने सुहासिनी की आत्मा देखी और वहाँ जाकर वे सुहासिनी की आत्मा से मिले। यह उस आत्मा को देखकर वो लोग डर गए, लेकिन साथ ही उससे ध्यान से देखकर उन्हें पता चला कि उसकी आँखों में कितना दुख और पीड़ा है। तभी उनमें से एक युवक ने हिम्मत जुटाई और कहा, सुहासिनी, तुम, हम जानते हैं कि तुम्हारी आत्मा को शांति नहीं मिली। हमें बताओ कि हम तुम्हारी मदद कैसे करें। सुहासिनी ने धीरे धीरे कहा, मेरी आत्मा शांति तभी मिलेगी अगर तुम मुझे वहीं दफनाओ जहाँ मेरा असली घर था। युवकों ने उससे उसके आदेश आदर्शों का पालन किया और अगले ही दिन पूरा गाँव मिलकर सुहासिनी के पुराने घर पर गया। वहाँ जाकर लोगों ने सुहासिनी की शरीर को पूरे रीति रिवाजों के साथ दफना दिया। इसके जैसे जैसे ही उसके शरीर को दफनाया गया, वैसे ही उसकी आत्मा वहाँ आ गई और उसने गाँव के लोगों का धन्यवाद किया और वहाँ से गायब हो गई। कहा जाता है कि इसके बाद सुहासिनी की आत्मा किसी को भी कभी नज़र नहीं आई। गाँव की वह हवेली भी अब डरावनी नहीं लगती। बच्चे वहाँ खेलने जाया करते और खूब मस्ती करते।